एक प्रेम मिलन। नरगिस देखती है पत्थर की मूर्ति एक बड़े विशाल नाग में बदल गई। अब आगे। हे नागदेव, मुझे मेरे नागेश से मिलाने की कृपा करें, उसके प्राण वापस लौटा दीजिए।
नरगिस, तुम्हें तुम्हारा नागेश ज़रूर मिलेगा, लेकिन उसके प्राण लौटाना मेरे वश में नहीं है।
नागदेव ऐसा ना बोले, बिना प्राण लौटाए मुझे मेरा नागेश कैसे मिलेगा?
नरगिस कालगुरु ने उसके प्राण उसके जिस्म से निकाल तो लिए, पर उसके जीवन काल की अवधि अभी खत्म नहीं हुई है।
तो कहाँ है मेरा नागेश गुरुदेव?
वो एक मानव शरीर में जन्म ले चुका है, तुम्हें उसकी तलाश करनी होगी, लेकिन
लेकिन गुरुदेव?
लेकिन नरगिस उसको पुराना कुछ याद नहीं होगा। वो कौन है, सब कुछ भूल चुका होगा, तुमको भी। वो एक साधारण इंसान की तरह जीवन जिएगा।
तो गुरु, मुझे मेरा नागेश और उसका प्यार कैसे मिलेगा दोबारा?
प्रेम की शक्ति से नरगिस, प्रेम शक्ति एक ऐसी शक्ति है जिसके सामने बड़े से बड़ा भगवान भी झुक जाता है। वो सब शक्ति से बढ़कर होती है।
मैं कुछ समझ नहीं पाई गुरुदेव।
तुमको उसको दोबारा अपने प्रेम वश में करना होगा, एक मानव कन्या की तरह। तुमको उससे विवाह करना होगा, उसके बाद ही उसको सब याद आएगा।
लेकिन मुझे वो कहाँ और कैसे मिलेगा गुरुदेव?
नरगिस, नागेश अभी बच्चा है, उसे अभी कुछ समझ नहीं है। जब तक वो बड़ा नहीं हो जाता थोड़ा सा, तुम यही नागलोक में रहो और तपस्या करो। उस तपस्या से तुमको दिव्य दृष्टि प्राप्त होगी, जिससे तुम नागेश और होने वाली सारी घटनाओं को देख सकोगी।
जो आज्ञा गुरुदेव।
नरगिस, तुमको अभी बहुत इंतज़ार करना होगा नागेश को पाने के लिए।
इतना बोलते ही नाग फिर से मूर्ति बन जाता है। कुछ साल बाद नरगिस को एक आवाज़ आती है। उठो नरगिस, तुम्हारी तपस्या पूर्ण हुई। नरगिस आँखें खोलती है और बोलती है, जय नागदेव।
तुमको दिव्य दृष्टि प्राप्त हो चुकी है नरगिस, तुम नागेश के पास जाओ, लेकिन याद रखना, नागेश को तुम्हारे नागिन होने की सच्चाई बिल्कुल पता ना चले।
लेकिन कभी ना कभी तो उसको पता चल ही जाएगा गुरुदेव।
हाँ नरगिस, जब उसको दोबारा तुमसे प्रेम होगा, सच्चा प्रेम, उसके बाद ही सच्चाई आएगी सामने। उसके बाद तुम दोनों कभी एक दूसरे से अलग नहीं होगे।
नरगिस नाग गुरु को नमन करके नागेश की तलाश में चल देती है। नागेश एक सत्रह साल का सुंदर लड़का बन चुका है, जो अपने दोस्तों के साथ खेल रहा था।
विजय, तुम ही उस बॉल को उठाकर लाओ अब उस झाड़ी में से। तुमने उसको गिराया है वहाँ। ठीक है, लाता हूँ। तुम लोग हर बार ऐसा करते हो, हर बार मुझे ही जाना पड़ता है।
विजय झाड़ी की तरफ़ चल देता है।
उफ, ना जाने किधर गई।
विजय झाड़ी में हाथ डालता है और एक सांप की पूंछ पकड़कर बाहर खींच लेता है। सांप उसको डस लेता है
अरे विजय को सांप ने डस लिया, चलो जल्दी उसके घर बताते हैं।
और अब घर की तरफ़ भागते हैं। तभी वहाँ नरगिस अवतरित होती है। वो भागकर विजय को अपनी गोद में लिटा लेती है। तुमको कुछ नहीं होगा नागेश, मेरा मतलब विजय। उसके हाथ के तरफ़ अपना जीभ रखने ही वाली होती है कि उसको एक आवाज़ आती है। ऊपर आसमान की तरफ़ देखकर बोलती है, नागदेव, आप?
हाँ नरगिस, मैं तुमको नागेश के साथ रहने की एक तरकीब देता हूँ, बस तुम मेरा साथ दो।
इतना बोलकर नागदेव एक सपेरा बन जाते हैं। नरगिस भी समझ जाती है, वो भी एक सुंदर सी लड़की बन जाती है, जिसकी आँखों की चमक बहुत ही प्यारी थी और देखने में बिल्कुल परी जैसी। तब तक विजय की माँ विभा और पति भी वहाँ भागते भागते आ जाते हैं। महाराज, मेरे बेटे की रक्षा करे।
शांत रहो देवी, इसको तो मेरी बच्ची ही ठीक कर देगी।
ऐसा बोलकर नरगिस की तरफ़ इशारा करते हैं। नरगिस विजय के हाथ से सारा जहर निकाल देती है। विजय को होश आने लगता है। हे महाराज, धन्य हैं आप। चलिए हमारे घर विश्राम करने के लिए।
हमें तो अभी कुछ जड़ी बूटी लेने के लिए जाना है। अगर आप हमारी मदद करना चाहती हो तो मेरी इस बेटी को कुछ दिन के लिए अपने पास रख लीजिए। मैं वापस आते वक्त इसको लेकर चला जाऊँगा।
जो आज्ञा महाराज, हाथ जोड़ते हुए बोलती है, बेटी, तुम्हारा नाम क्या है? जी, मेरा नाम महक है। महक, कितना प्यारा नाम है। जितना प्यारा नाम, उससे भी सुंदर हो तुम। चलो महक हमारे साथ। सब घर चल देते हैं। विजय की चाची रेखा अपने पति सुंदर और बेटी नंदनी के साथ दौड़कर गेट पर आती है। क्या हुआ दीदी विजय को? विजय को देखकर बोली, कुछ नहीं, सांप ने काट लिया था, लेकिन अब सब ठीक है। महक की तरफ़ देखकर बोलती है, ये लड़की कौन है? इसकी वजह से तो विजय ठीक हुआ है। तुम उस कमरे में अपना सामान रख दो महक, अब से वो तुम्हारा कमरा। महक अपने कमरे की तरफ़ चल देती है और अपने काम में लग जाती है, लेकिन चाची को ये बात रास नहीं आती। अपने कमरे में जाकर, ये पता नहीं किसको उठाकर ले आए हैं, इसका भी काम मुझे ही करना होगा। क्या मैं कोई नौकरानी हूँ उस घर की?
अरे रेखा, तुम परेशान मत हो, बस कुछ ही दिन की बात है। फिर मैं अपने भाई, उसकी बीवी और बच्चे को मार दूँगा। फिर सारी जायदाद की मालकिन तुम ही हो।
तुम तो कब से यही बोलते आ रहे हो, आज तक तो कुछ हुआ नहीं तुमसे।
चलो देखो फिर, अब इस लड़की से ही शुरू करते हैं।
क्या शुरू करते? तुमसे कुछ नहीं होगा, बस मेरी ही जान आफत में पड़ी है।
ये लो जहर, उस लड़की के खाने मिला कर देना और बोल देंगे उसको सांप के उस जहर ने ही मार डाला जो उसने पिया था।
शाम को सब खाने के लिए बैठ जाते हैं। रेखा चुपके से महक के खाने में जहर डाल देती है। महक, तुम मेरी दोस्त बनोगी? हाँ, क्यों नहीं, मैं तो वैसे भी अकेली ही हूँ। तभी विजय बीच में बोलता है, मेरी भी दोस्त बनोगी? हाँ, हम सब अब से दोस्त हैं। महक, लो जल्दी से खाना लो, जब से आई हो कुछ नहीं खाया तुमने। मैं भी महक के साथ खा लेती हूँ। और उसके पास बैठ जाती है। तुम अपना खाना खाओ चुपचाप, नंदनी को डांटते हुए बोली। कोई नहीं रेखा, खाने दो। रेखा और सुंदर इससे पहले कुछ कर पाते, नंदनी जहर वाला खाना खा लेती है। लो महक, मैंने खा लिया, तुम भी खा लो, बहुत स्वादिष्ट है। इतना बोलकर नंदनी चक्कर खाकर गिर जाती है।
कैसा लगा आपको हमारा आज का एपिसोड? हमें लाइक और कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं। आगे के एपिसोड देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल Anim Stories और हाँ, बेल आइकॉन जरूर दबाएं ताकि आपको आने वाले सारे एपिसोड्स का नोटिफिकेशन मिलता रहे। New episodes only Anim Stories पर।